डीडवाना कुचामन जिला पुलिस के द्वारा जानलेवा हमले के प्रकरण में प्रभावी कार्रवाई करते हुए पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी द्वारा आपसी रंजिश को लेकर स्कॉर्पियो गाड़ी से टक्कर देकर प्रार्थी को जान से मारने का प्रयास किया गया। पुलिस ने घटना में प्रयुक्त वाहन स्कॉर्पियो को भी जब्त किया है। हनुमान प्रसाद पुलिस अधीक्षक जिला डीडवाना कुचामन के निर्देशन में हिमांशु शर्मा आर पी एस अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक डीडवाना एवं धर्म पुनिया वृत्ताधिकारी वृत्त डीडवाना के सुपरविजन में देवीलाल विश्नोई उप निरीक्षक थानाधिकारी पुलिस थाना खुनखुना मय टीम द्वारा हत्या के प्रयास के प्रकरण एक आरोपी एवं घटना में प्रयुक्त वाहन को जब्त किया गया। प्रार्थी राजेंद्र सिंह निवासी आजरोली ने थाना खुनखुना पर रिपोर्ट पेश कर बताया कि 7 अक्टूबर 2024 को शाम को मैं मोटरसाइकिल से घर जा रहा था, तब पीछे से स्कॉर्पियो गाड़ी द्वारा मेरे जोरदार टक्कर मारी, जिससे मैं मरते मरते बचा। उसके बाद हाथ में पत्थर लेकर मारने लगे, जिसमें धर्मपाल सिंह, भगवान सिंह व अन्य ने मेरे ऊपर अचानक हमला कर दिया। मुझे संभलने का मौका ही नहीं मिला। मेरे अंदरूनी व बाहरी चोटें भी लगी है। रिपोर्ट पर प्रकरण संख्या 175 बटा 2024 धारा 115 टू 126 टू 109 3 5 बीएनएस में दर्ज कर अनुसंधान शुरू किया गया। प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए थाना स्तर पर अलग अलग टीमों का गठन किया जाकर मुख्य आरोपी धर्मपाल सिंह को गिरफ्तार कर घटना में प्रयुक्त वाहन स्कॉर्पियो नंबर आरजे अठारह यूए सात हजार छह सौ अट्ठानवे को जब्त किया गया है। आरोपी थाना खुनखुना के टॉप 10 वांछित आरोपियों की श्रेणी में शामिल था। आरोपी धर्मपाल सिंह पुत्र राजेंद्र सिंह, उम्र इकतीस वर्ष, निवासी आजरोली, पुलिस थाना खुनखुना, जिला डीडवाना कुचामन को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया।